नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ छवी इंदोर के बांगंगा थाना चेत्र के कुश्वाहनगर का एक वीडियो सोमवार को वारल हुआ जहां पर अविवार देराथ शरावी द्वारा इलाके में शराप पिये जाने का महिलाई विरोत कर रही थी वारल वीडियो में महिला इतनी उग्र हो गई कि पहले तो उन्होंने चपल से शराप पीने वालों कुमारा और उसके बाद लाठियां लेकर भागी वही पुलिस को जो जानकारी लगी उसमें ये बात सामने आई कि लंबे समय से इलाके में कुछ लोगों द्वारा बताया गया कि इलाके में आईदर शराप पी कर आटो चालक या ट्रक चालक आ जाते हैं और वहीं देशी करारी के बहार बैट कर शराप पीते हैं जिससे आने जाने वालों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जहां लगातार विरोध करने के बाद भी नशेडी इलाके में बैट कर ही शराप पीते हैं रविवार देदाद भी कुछ ऐसा ही घटना कुराम हुआ था यहां पर कुछ शरापी जब शराप पी रहे थे तो महिलाएं वहां लाठी लेकर पहुँच गई और उन्हें चपलों से भी पीता गया वीडियो वारल होने के बाद पुलिस ने शराप दुकानदारों को ये सक्त हिदायत दी है कि शासन की निर्देश पर जहां सभी आहते बंद हो चुके हैं वहीं शराप पीने की जहां जगा है वहीं बैट कर शराप पी जाए सारजनेक जगाहों पर शराप पीना सीधे तोर पर अपराद की श्रेणी में आता है वहीं आटो चालक और अन्य शरापियों की पुलिस तलाश कर रही है और उन पर सारजनेक स्थान पर शराप पीने का मामला दर्ज किया जाएगा इस तरह का वीडियो सामने आया है वीडियो में कि शराप पीज़र वहां पर साथ उब्लव मचाया जाता है आए दिन बाहर बढ़े तो इस पड़े रहते हैं कि वहां पास में एक शराप की दुकान है और आज पास जो इंड़स्टरिन शेत्र है वहां पर लाइड की कमी है बहुत सारे सूने शेत्री भी हैं तो वहां पर इस तरह की शिकायते प्राफ होती है पुलिस द्वारा लगातार इसमें कारवाई की भी जा रही है पिछले कुछ दुनों में बड़ी संख्यावें पुलिस ने इस तरह के लोगों को बंद्भी किया है लगातार हम इस सम्मन में कारवाई कर रहे हैं